IFCI आज इस स्टॉक के बारे में मैं आपके साथ फंडामेंटल और टेक्निकल एनालिसिस शेयर करना चाहूँगा। उससे पहले अगर अभी तक आपने हमारी फैमिली को ज्वाइन नहीं करा है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके हमारी फैमिली को ज्वाइन कर सकते हैं। आइए बात करते हैं IFCI पे। करंट PRICE है चार रुपये पाँच पैसे, अभी प्लस में है स्टॉक, आपको दिख रहा होगा। प्रीवियस क्लोजिंग थी चार रुपये पे, ओपन हुआ था चार रुपये पाँच पैसे, हाई था चार रुपये पाँच पैसे का ही, लो था तीन रुपये पंचानवे पैसे और क्लोज हुआ था चार रुपये पे। फेस वैल्यू है दस। फिफ्टी टू वीक का हाई अगर आप देखें तो ग्यारह रुपये चालीस पैसे और फिफ्टी टू वीक का लो था तीन रुपये दस पैसे। क्वांटिटी ट्रेड की अगर आप बात करें तो ग्यारह lakh seventy seven thousand six hundred ninety five और डिलीवरी जितने की उठी है वो है four lakh thirty nine thousand two hundred and thirty one percent है thirty seven point three zero percent काफ़ी अच्छी है। और जो इसका ऑल टाइम लो था वो था दो रुपये पैंतालीस पैसे, third January two thousand two. All time high था एक सौ इक्कीस रुपये seventeen December two thousand seven. Share holding pattern आपको दिख रहा होगा। प्रमोटर्स की होल्डिंग है fifty six point four two percent plus zero है। ये काफ़ी अच्छा एक प्लस पॉइंट है, आप देख पा रहे होंगे कंपनी का अगर आप इन्वेस्ट करना चाहते हैं तो। एफ I I का इन्वेस्टमेंट है three point five percent, total D I I का है sixteen point one nine percent, banks का है five point four six percent और इंश्योरेंस का है सिक्स पॉइंट वन परसेंट। आप देख रहे होंगे ये चीज़ आप ढंग से देखिए, इंश्योरेंस ने इसके अंदर सिक्स पॉइंट वन परसेंट का इन्वेस्ट कर रखा है। म्यूचुअल फंड का इन्वेस्टमेंट है zero point zero two percent और अदर डी I S का है फोर पॉइंट सिक्स वन परसेंट। आइए थोड़ा सा कंपेयर कर लेते हैं इसको इसकी कंपनियों के साथ। चोलामंडलम फर्स्ट पर है और IFCI फिफ्थ पर है अगर आप मार्केट कैपिटलाइजेशन से देखें तो। सेल्स में अगर आप देखें तो पावर फाइनेंस फर्स्ट पर है, चोलामंडलम थर्ड पर है और IFCI फिफ्थ पर है। अभी आप मार्केट कंडीशन देख सकते हैं कैसी है और ये आने वाले छः से आठ महीने तक भी इतनी अच्छी नहीं होने वाली। तो एक बार आप इन्वेस्ट करने से पहले देखिए, एनालाइज करिए। और चोलामंडलम भी आपका एक अच्छा इन्वेस्टमेंट हो सकता है। अगर आपको इसके ऊपर भी वीडियो चाहिए तो आप मुझे कमेंट कर सकते हैं। उसी के बाद नेट प्रॉफिट की बात करूंगा तो ये लास्ट में है और माइनस में भी है इसका नेट प्रॉफिट। तो आप देख पा रहे होंगे ये एक नेगेटिव साइन है। टोटल एसेट्स की मैं बात करूं, पावर फाइनेंस फर्स्ट पर है, चोलामंडलम थर्ड पर है और IFCI फोर्थ पर है। तो मैं आपको लेकर आया हूं चार्ट के ऊपर। चार्ट पे आप देख पा रहे होंगे 19 मार्च 2020 का ओपन हुआ था तीन रुपये सात पैसे पे, हाई गया था तीन रुपये सात पैसे, लो था तीन रुपये तीन पैसे और क्लोज हुआ था तीन रुपये पैंतालीस पैसे पे। आप देख पा रहे होंगे इसके सपोर्ट।
थोड़ा सा समय मैं पीछे लेकर आया हूँ आपको, और ये है 18 दिसंबर 2007। उस दिन ओपन हुआ था एक सौ चार रुपये पे और हाई गया था एक सौ छः रुपये का और लो था 96 और क्लोज हुआ था सौ रुपये पे। ये देख पा रहे होंगे आप। उसके बाद इसके अंदर कंटिन्यू गिरावट देखी गई है। ये वाला पीक इसने नहीं पकड़ा था। उसके बाद थोड़ा सा मैं आपको लाया हूँ 16 नवंबर 2010 पे। आप उसके बाद अब देख लीजिए जब इसकी दूसरी गिरावट थी और ये कितना स्लो था, क्योंकि ये स्टॉक ऐसा है एक कदम आगे बढ़ता है तीन कदम पीछे ले लेता है, काफ़ी स्लो है। आपको अगर आप इसमें इन्वेस्ट करेंगे तो आपको रिजल्ट काफ़ी स्लो देखने को मिलेंगे। आप देख पा रहे होंगे इसके अंदर ओपन हुआ था पिचहत्तर पैसे पे, हाई गया था 76 और लो था 72 का और क्लोज हुआ था 72.45 पे। थोड़ा सा मैं आपको और बताना चाहूँगा इसका तीन साल का रिकॉर्ड अगर अभी से हम देखें तो 2018 में ओपन हुआ था ये तेईस रुपये पे, हाई गया था चौंतीस रुपये का और लो बनाया था ग्यारह रुपये का और क्लोज हुआ था चौदह रुपये पे। आप इन्वेस्टमेंट करने से पहले एक बार आप तीन साल का एनालाइज भी अगर देख रहे हैं तो मैं आपको बता रहा हूँ 2019 का आप देख पा रहे होंगे तो वो था ओपन हुआ था पंद्रह रुपये दस पैसे पे, हाई था पंद्रह रुपये तेईस पैसे का, लो था छः रुपये दस पैसे और क्लोज हुआ था छः रुपये साठ पैसे पे। 2020 का अगर मैं आपको बताऊं तो ओपन हुआ था छः रुपये पैंसठ पैसे पे, हाई था सात रुपये पाँच पैसे का, लो था तीन रुपये दस पैसे और क्लोज हुआ था चार रुपये पंद्रह पैसे पे। आप एक बार इन्वेस्टमेंट करने से पहले थोड़ा सा देखिए, क्योंकि ये इतना अच्छा रिटर्न आपको नहीं दे पाएगा शायद फ्यूचर के अंदर, क्योंकि ये बहुत स्लो है। अगर ये एक कदम भी आगे लेगा ना, तीन कदम पीछे आएगा। ये मैंने आपको पहले ही बोला था और आप इस बात को ढंग से देखिएगा। इसी के साथ पसंद आई हो तो लाइक करिएगा। अगर आपको जेन्युइन इन्फॉर्मेशन पानी है आप प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। वोडाफोन में इन्वेस्ट करना है, डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, एक बार वीडियो देखिएगा। बहुत ही आपका कम समय लेते हुए मैंने बहुत अच्छे से एक्सप्लेन करा है आपको इन्वेस्ट करना चाहिए, नहीं करना चाहिए, किस प्राइस पे करना चाहिए, कहाँ पे सेल करना चाहिए, कहाँ पे बाय करना चाहिए। उसी के साथ फाइनेंस से रिलेटेड, वेल्थ क्रिएशन से रिलेटेड इस चैनल पे वीडियो आती रहेगी। अभी हम वर्क कर रहे हैं बेसिक ऑफ स्टॉक मार्केट पे, टेक्निकल एनालिसिस और फंडामेंटल एनालिसिस पे। जो भी पेड कोर्स होते हैं, जो भी बड़ी-बड़ी बुक्स हैं ना, उन सबको एक मिक्स करके और काफ़ी अच्छे और सिंपल तरीके से आपको हम ये चीज़ सिखाएंगे। और इतने सिंपल तरीके से सिखाएंगे कि आप अपने रिलेटिव्स, अपनी मदर, अपने कज़न, जिनको भी वो चीज़ शेयर करेंगे ना, वो इस चीज़ को सीख पाएंगे। क्योंकि क्या होता है ना, स्टॉक मार्केट सुनते ही लोग सोचते हैं कि अरे बहुत डिफ़िकल्ट है, हम तो अर्न ही नहीं कर सकते, अरे इसके अंदर तो इतना प्रॉफिट नहीं कमाया जाता। तो मैं आपको समझाऊंगा बहुत ही अच्छे से, तो आप उसके लिए चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, वीडियो को शेयर कर दीजिए। उसी के साथ मिलते हैं दूसरी वीडियो में।